हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं YouTube channel chemistry with car. आज के लेक्चर में हम देखेंगे TITRATION। TITRATION क्या होता है, TITRATION सेक्शन के अंदर हम क्या पढ़ेंगे। ऐसे तो ये टॉपिक अभी के टाइम में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि इस टॉपिक से क्वेश्चंस कम ही आते हैं, लेकिन अगर पिछले 15 साल की बात करें या पिछले 10 साल की बात करें तो बहुत कम ही क्वेश्चन आया है, लेकिन फिर भी आया है, तब हम इसको पढ़ेंगे ही। हालाँकि इस टॉपिक के पढ़ने के पीछे का जो भी कॉन्सेप्ट है, मतलब ये टॉपिक क्या-क्या चीज पढ़ेंगे तो मेरे को समझ में आएगा, इसके पहले हम पढ़ा चुके हैं। इक्विवेलेंट कॉन्सेप्ट, MOLE CONCEPT, वो सब चीजें अगर तुम्हें अच्छे से समझ आया है तो इसमें कोई खास दिक्कत नहीं होने वाला है। एक थोड़ा सा इसमें है इंडिकेटर थ्योरी, तो इंडिकेटर थ्योरी अभी हम चाह के भी समझा नहीं पाएँगे, जब तक तुम आयनिक इक्विलिब्रिया नहीं पढ़ोगे तब तक इंडिकेटर थ्योरी काम, इंडिकेटर थ्योरी समझ नहीं आएगा, मतलब इंडिकेटर काम कैसे करता है ये समझ नहीं आएगा। फिलहाल तो अभी तुम्हें इंडिकेटर भी समझ नहीं आ रहा होगा, बट कोई बात नहीं, अगले कुछ देर में ये सब चीजें समझ आने लगेगा। तो TITRATION में हम क्या पढ़ते हैं, एक्चुअली मेरे को एक बीकर में कोई सॉल्यूशन दिया हुआ है, ठीक है, ये सॉल्यूशन है HCl solution, by the way ये HCl solution है, मतलब HCl है और वाटर है। इसके अंदर जो भी एसिड रखा हुआ है उसका कंसंट्रेशन भी पता है 0.1 एम, मतलब HCl का कंसंट्रेशन भी पता है। बट हमारे पास एक बीकर में एक दूसरा सॉल्यूशन है, NaOH का सॉल्यूशन, NaOH प्लस वाटर, और इसका कंसंट्रेशन हमें नहीं पता है, मतलब इसका मोलरिटी, नॉर्मलिटी, कुछ भी, मतलब कोई भी कंसंट्रेशन टर्म नहीं पता है। ऐसा सॉल्यूशन जिसका कंसंट्रेशन पता होता है, ये कोई भी हो सकता है, मोलरिटी हो सकता है, नॉर्मलिटी हो सकता है, कोई भी कंसंट्रेशन टर्म पता हो, वैसे सॉल्यूशन को बोलते हैं स्टैंडर्ड सॉल्यूशन। स्टैंडर्ड सॉल्यूशन ऐसा सॉल्यूशन जिसका कंसंट्रेशन हमें नहीं पता होता है उसको बोलते हैं non standard solution. Standard solution acid हो सकता है, स्टैंडर्ड सॉल्यूशन बेस हो सकता है, स्टैंडर्ड सॉल्यूशन ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हो सकता है, स्टैंडर्ड सॉल्यूशन रिड्यूसिंग एजेंट हो सकता है। Similarly non standard solution oxidising agent, reducing agent, acid base, कुछ भी हो सकता है। कोई भी चीज जिसका कंसंट्रेशन पता है तो हम उसको स्टैंडर्ड सॉल्यूशन बोलेंगे, कंसंट्रेशन नहीं पता है तो उसको नॉन स्टैंडर्ड सॉल्यूशन बोलेंगे।
एक्चुअली TITRATION में क्या करते हैं हम लोग, स्टैंडर्ड सॉल्यूशन के हेल्प से नॉन स्टैंडर्ड सॉल्यूशन का कंसंट्रेशन पता करते हैं, या ये हम बोलें स्टैंडर्ड सॉल्यूशन के हेल्प से नॉन स्टैंडर्ड सॉल्यूशन को स्टैंडर्ड, स्टैंडर्डाइज्ड करते हैं। मतलब एक नॉन स्टैंडर्ड सॉल्यूशन को स्टैंडर्ड सॉल्यूशन के हेल्प से नॉन स्टैंडर्ड सॉल्यूशन का कंसंट्रेशन पता करेंगे। यही हम ओवरऑल TITRATION में करते हैं। ठीक है, तो अगर नॉन स्टैंडर्ड सॉल्यूशन, अगर non standard solution, non standard solution अगर एसिड है और इसका कंसंट्रेशन हमें पता करना है, तो हम स्टैंडर्ड सॉल्यूशन कौन लेंगे? स्टैंडर्ड सॉल्यूशन कौन लेंगे? कोई ऐसा लेंगे जो इस एसिड के साथ रिएक्ट करे। तो अगर नॉन स्टैंडर्ड सॉल्यूशन एसिड है तो स्टैंडर्ड सॉल्यूशन बेस होगा, और अगर नॉन स्टैंडर्ड सॉल्यूशन बेस है तो standard solution, standard solution acid होगा। अगर non standard solution oxidising agent है तो स्टैंडर्ड सॉल्यूशन रिड्यूसिंग एजेंट होगा, और अगर non standard solution reducing agent है तो स्टैंडर्ड सॉल्यूशन ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा। ठीक है, तो इनफैक्ट TITRATION को दो कैटेगरी में इस तरह भी डिवाइड किया जाता है, acid base TITRATION and redox TITRATION। हालाँकि हमने TITRATION को इस चार पार्ट में डिवाइड किया है। बेसिकली हम इस चार पार्ट इस तरह से डिवाइड किए हैं जो हमें पढ़ना है बस उस, उस चार पोर्शन को हमने लिखा है। अदरवाइज TITRATION को ऐसे ही डिवाइड करना चाहिए, redox TITRATION and acid base TITRATION। ठीक है, हम ऐसे ही, अ, कैटेगराइज करते, लेकिन चूँकि हम लंबे टाइम तक फिटजी से जुड़े रहे हैं, फिटजी के फैकल्टी रहे हैं, तो फिटजी में ये पैटर्न फॉलो किया जाता है। और चूँकि हमारा वीडियो बहुत हद तक फिटजी वाले बच्चे भी देखते हैं तो उनको भी टारगेट करके वही कैटेगराइजेशन हमने यहाँ पे यूज किया है। अगर हम बता दें इस चारों में कौन रेडॉक्स TITRATION का एग्जाम्पल है, कौन एसिड बेस TITRATION का एग्जाम्पल है, तो ये दोनों रेडॉक्स TITRATION का एग्जाम्पल है। ये डबल इंडिकेटर TITRATION भी इसको बोलते हैं या डबल TITRATION भी बोलते हैं। ये जनरली एसिड बेस्ड TITRATION का एग्जाम्पल होता है। Back TITRATION acid based acid base TITRATION का भी एग्जाम्पल हो सकता है और ये रेडॉक्स का भी हो सकता है, डिपेंडिंग ऑन इसमें रिएक्शन कौन इन्वॉल्व है। Simple TITRATION acid base TITRATION भी हो सकता है और रेडॉक्स TITRATION भी हो सकता है। मतलब ये दोनों रेडॉक्स और एसिड बेस दोनों हो सकता है। ये, आ, ये एसिड बेस ही होगा, एसिड बेस TITRATION होगा, और ये redox and acid base, sorry ये दोनों, आ, रेडॉक्स ही होगा। फिर से हम बोलते हैं ये रेडॉक्स होगा, 4 नंबर रेडॉक्स होगा, 3 नंबर एसिड बेस होगा, सेकंड और 1 एसिड बेस और रेडॉक्स दोनों हो सकता है।
तो ये हमने बताया standard solution and non standard solution. TITRATION में यूज होने वाला कुछ अब, अ, डिवाइस, कौन कौन सा, अ, कंटेनर यूज होगा उसके बारे में थोड़ा हम बात कर लें। डस्टर कहाँ गया भाई, कौन कौन सा ऑपरेटर्स यूज होगा यहाँ पे उसको देख लेते हैं। देखो इधर हमने बनाया है कुछ डायग्राम। ब्यूरेट, ब्यूरेट बोलते हैं इसको। एक्चुअली ये कुछ होता नहीं है, एक ग्लास का रड होता है, ग्लास का समझो ग्लास का पाइप होता है, एक तरफ ओपन होता है और नीचे ये थोड़ा नैरो होता है और यहाँ पे एक स्टॉप कॉक लगा होता है या पिंच कॉक बोलते हैं जिसको, इसको घुमा के इसको बंद किया जा सकता है, इसको घुमा के इसको खोला जा सकता है। और यहाँ पे एक पतला सा होल होता है जिसको नोजल बोल रहे हैं। मतलब सिंपल एक ग्लास है, हॉलो ग्लास, सिलिंड्रिकल ग्लास है, इधर खुला हुआ है, अंदर हॉलो है और इधर थोड़ा नैरो है और यहाँ पे खोलने और बंद करने का एक नॉब दिया हुआ है। इस ग्लास पाइप जनरली लैब में देखोगे तो ये उंगली जितना मोटा है इतना ही मोटा रहेगा जनरली, हालाँकि, आ, स्कूल के लैब में, हालाँकि डिफरेंट लैब में थोड़ा बहुत ये वेरी कर सकता है। डिफरेंट लैब मतलब स्कूल जैसे कॉलेज का लैब हो गया, कोई रिसर्च, आ, कोई यूनिवर्सिटी में कोई बड़े लेवल पर रिसर्च चल रहा है तो वहाँ का ब्यूरेट कोई और साइज का हो सकता है, बड़ा थोड़ा हो सकता है, ठीक है। तो ये जनरली स्कूल में जो हमने देखा है इतने, इतना बड़ा होता है जनरली, इतना बड़ा होता है, ठीक है। कॉलेज में थोड़ा बड़ा भी हमने देखा है, स्कूल में जनरली इस साइज का होता है। और ये पतला इतना, इतना, इतना डाया का होता है जनरली, फिक्स नहीं होता डाया, मतलब वेरी करते रहता है, मतलब हायर एजुकेशन में जाओगे तो वहां थोड़ा अलग डाया का मिल सकता है। जनरली स्कूल में जो होता है उसका कैपेसिटी 50 एम एल होता है, मतलब इसमें 50 एम एल तक चीजें रह सकता है, 50 एम एल सॉल्यूशन रह सकता है स्कूल वाले में, ठीक है। हालाँकि स्कूल में भी वेरी करता है कि स्कूल्स में। ये हो गया तुम्हारा ब्यूरेट, और ये इसमें मार्क्स, इसमें मार्क बना होता है, मतलब इसमें भरना होता है ऊपर से सॉल्यूशन, तो यहाँ एक एम एल, दो एम एल, तीन एम एल, चार एम एल, पाँच एम एल, छः एम एल, इस तरह से लिखा रहेगा। मतलब तुम चाहो तो इसमें कितना सॉल्यूशन है ये पता कर सकते हो, ठीक है। इसी तरह से एक और डिवाइस है जिसको पिपेट बोलते हैं। पिपेट, पिपेट क्या होता है, ये भी एक ग्लास का रड होता है, एकदम इसी के जैसा, बट एकदम इसी के जैसा नहीं, चेंज होता है थोड़ा। ये इसमें क्या होता है कि इधर भी खुला है, इधर भी खुला है, ये थोड़ा नैरो रहता है यहाँ पे और इधर थोड़ा सा बड़ा रहता है और बीच में फूला हुआ रहता है। तुम चाहो तो इस, इस नाम को गूगल करके गूगल पे देख सकते हो, या तुम अपने स्कूल के लैब मैनुअल में देख सकते हो, या इलेवेंथ क्लास का एनसीईआरटी का लैब मैनुअल आता है उसमें देख सकते हो।
इसमें भी मार्क बना होता है one M L two M L का, हालाँकि बिना मार्क वाला भी होता है और मार्क वाला भी होता है। यहाँ, ये यहाँ पे इसमें भरो, यहाँ पे बंद करने का नहीं होता है, कैसे ये काम करता है हम बताएँगे अभी। इसमें मार्क बना होता है one M L, two M L, three M L, four M L, five M L, six, six M L, इस तरह से। यह है कोनिकल फ्लास्क। फ्लास्क मतलब ये फ्लास्क का सिंपल इस शेप का होता है, इसलिए इसको कोनिकल फ्लास्क बोलते हैं और कुछ नहीं। इस, इसमें भी मार्क बना होता है one M L, two M L, three M L, four M L, five M L, six M L, seven M L, इस तरह से ten M L, twenty M L, इसमें भी मार्क्स बना होता है। मतलब इसमें कोई सोल्यूशन डालते हो तो तुम बता सकते हो देख के कि कितना एम एल है। पिपेट का यूज क्या करते हैं, ब्यूरेट का यूज क्या करते हैं, कोनिकल फ्लास्क का यूज क्या करते हैं, वो अभी पता चलेगा। अब जरा देखो TITRATION में क्या सेटअप करते हैं हम लोग। जैसे हमारे पास क्या है, हमारे पास है एक, हम एक एग्जांपल लेते हैं। आ, पहले हम देखते हैं सिंपल TITRATION। हाँ, सिंपल TITRATION, सिंपल TITRATION, सिंपल TITRATION। कोशिश करेंगे छोटा छोटा लेक्चर बनाए, मतलब एक लेक्चर में सिंपल TITRATION ही केवल बताएँ, उसके बाद सेकंड लेक्चर ये, थर्ड ये, फोर्थ ये, और सबका सब एक दो दिन में रिलीज कर दें, मतलब एक दो दिन में और तुमको मिल जाए। ये छोटा छोटा इसलिए बनाने का, बनाने का सोच रहे हैं क्योंकि लाइट चला जाता है तो बीच में वीडियो डिस्टर्ब हो जाता है, बस और कोई बात नहीं है। तो सिंपल TITRATION देखो, अगर हमारे पास, अ, एच सी एल है, एच सी एल है, ओह, वन मिनट, वन मिनट, हम्म देखो हमारे पास HCl का सॉल्यूशन है, HCl का सॉल्यूशन है, एक बीकर में HCl का सॉल्यूशन है या एक बॉटल में HCl का सॉल्यूशन है, ठीक है। इस HCl का सॉल्यूशन का कंसंट्रेशन दिया हुआ है, कंसंट्रेशन है 0.1 M, ठीक है। और हमारे पास एक दूसरा सॉल्यूशन है, ये सॉल्यूशन है NaOH का सॉल्यूशन है, NaOH solution है, और ये HCl, HCl solution है, ये NaOH solution है, जिसका कंसंट्रेशन हमें नहीं पता है, पता करना है। मतलब ये हो गया स्टैंडर्ड सॉल्यूशन, स्टैंडर्ड सॉल्यूशन, और ये हो गया नॉन स्टैंडर्ड सॉल्यूशन। हम क्या करेंगे, स्टैंडर्ड सॉल्यूशन को, कहां गया स्टैंडर्ड सॉल्यूशन, स्टैंडर्ड सॉल्यूशन को कोनिकल फ्लास्क में रखेंगे। कोनिकल फ्लास्क में रख दिए स्टैंडर्ड सॉल्यूशन, मतलब इसमें 0.1 एम HCl रख दिए। कितना रखेंगे, बस थोड़ा सा, और जितना भी रखे इससे यहां पे हमें पता चल गया जो मार्क, मार्क बना हुआ इससे कि कितना एम एल हम रखे हैं। बाय the way ये पूरा का पूरा मत रख दो, पूरा बर्बाद हो जाएगा। एक्चुअली हमें पता करना है इसके हेल्प से इसका कंसंट्रेशन, ठीक है। तो जो स्टैंडर्ड सॉल्यूशन है उसको कोनिकल फ्लास्क में रख देंगे, थोड़ा सा अमाउंट 10 एम एल, 5 एम एल, 15 एम एल, 20 एम एल, इस तरह से इसमें से इसमें रख देंगे, ठीक है। और इ-, इस मार्क के बेस, इस मार्क के कारण हमें पता चल जाएगा कि कितना एम एल है। बाय the way ये भी एम एल है, ठीक है। अब क्या करेंगे, इस ब्यूरेट में, इस ब्यूरेट में हम भर देंगे non standard solution. Non standard solution इसको बंद किए रखेंगे और इसमें भर देंगे non standard solution. By the way यहां तक भरा गया नॉन स्टैंडर्ड सॉल्यूशन, यहां तक, ठीक है। कौन है इसमें भरा हुआ, NaOH, जिसका की मोलरिटी नहीं पता है, लेकिन इसका वॉल्यूम पता चल गया।
नहीं रुको, वॉल्यूम नहीं पता चला है अभी। जब इसको यहां तक भर दिए तो चूंकि इसमें भी इस तरह से मार्क किया हुआ है, ठीक है, तो ये कितना एमएल तक है ये हमें पता है, ठीक है। और कोशिश ये करना है कि ये ज्यादा रखना है ब्यूरेट में और इसको कम रखना है, ताकि जब ये यहां से इसको ओपन करें तो ये जब NaOH नीचे गिरना शुरू हो तो HCl पहले खत्म हो, NaOH का सॉल्यूशन पहले खत्म नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये कम लें और ये ज्यादा लें, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, यहां से नॉब खोलेंगे, ये स्टॉप कॉक को खोलेंगे तो यहां से drop wise, drop wise HCl solution में NaOH का सॉल्यूशन गिरना शुरू होगा, ध्यान देना। अब ये जो HCl है, ये HCl रिएक्ट करना शुरू करेगा किसके साथ, NaOH के साथ, जो ड्रॉप वाइज गिर रहा है। पहला ड्रॉप जब NaOH का गिरा तो जो भी उसके आसपास में HCl होगा उसके साथ रिएक्ट करके वो बना लिया होगा NaCl, NaCl plus H2O। जब दूसरा ड्रॉप NaCl का गिरा वो भी सेम चीज, तीसरा ड्रॉप वही वो भी सेम चीज, चौथा ड्रॉप वो भी सेम चीज करेगा। एक टाइम ऐसा आएगा कि ये NaOH का सॉल्यूशन गिरते गिरते इसमें जितना भी HCl होगा सब का सब खत्म हो जाएगा और उसके बाद जो NaOH का ड्रॉप गिरेगा वो इसमें रिएक्ट नहीं करेगा, इसी में पड़ा रह जाएगा। वो टाइम इमेजिन करो जब इसका सारा HCl खत्म हो गया, उसी समय अगर कोई मेरे को बता दे कि भाई इसके अंदर जितना भी HCl था खत्म हो गया, अब NaOH गिराओगे ना तो रिएक्ट नहीं करेगा, हम उसी समय इसके नॉब को बंद कर देंगे। जब इसके नॉब को हम बंद कर देंगे तो ये तब तक ये लेवल यहां से यहां आ गया होगा। चूंकि यहां पे मार्क बनाया हुआ है तो इससे हमें यह पता चल जाएगा कि ये अगर 10 ml है और ये अगर 30 ml है तो हम 20 ml इस रिएक्शन में NaOH का गया है। मतलब इस दोनों का डिफरेंस लेके हम NaOH का यूज्ड वॉल्यूम भी पता कर सकते हैं। बाय द वे HCl का यूज्ड वॉल्यूम V1 था, HCl का यूज्ड वॉल्यूम मतलब शुरू में जो HCl सॉल्यूशन लिए थे तो कुछ वॉल्यूम था ना, वो V1 था। NaOH का जो यूज्ड वॉल्यूम है जो नीचे गिरा, उसके बाद जब इसको हम बंद कर दिए तब तक जितना NaOH नीचे गिर चुका था उसका volume by the way V2 है। हमें क्या पता चला है, HCl का मोलरिटी, HCl का वॉल्यूम, NaOH का मोलरिटी नहीं पता है, वॉल्यूम पता है।
ठीक है, अब हमें पता क्या करना था, NaOH का मोलरिटी ही तो पता करना था, कंसंट्रेशन ही तो पता करना था। तो अब जरा देखो एक इंपॉर्टेंट पॉइंट, हमें कैसे पता चलेगा सर कि जब ये ड्रॉप वाइज हम गिरा रहे थे, NaOH का एक सॉल्यूशन भी पानी की तरह ट्रांसपेरेंट होता है कि HCl का एक सॉल्यूशन भी पानी की तरह ट्रांसपेरेंट होता है, और जब दोनों मिलके इसमें रिएक्ट कर रहा होगा तब भी नमक पानी ही बन रहा है। इसका मतलब, और वो भी तुम जानते हो ट्रांसपेरेंट होता है, इसका मतलब सर हमें कैसे पता चलेगा कि NaOH जो गिर रहा है HCl के साथ रिएक्ट कर रहा है, तो HCl कब खत्म हुआ, क्योंकि HCl जब खत्म हो जाएगा तभी हम इसको बंद करेंगे। तो HCl कब खत्म हुआ हमें पता कैसे चलेगा? पहले भी ट्रांसपेरेंट था, रिएक्शन हो रहा है तब भी ट्रांसपेरेंट है, हमेशा ट्रांसपेरेंट ही रहेगा, तो हमें तो ये पानी जैसा ही लगेगा। तो हमें कैसे पता चलेगा कि इसमें जितना भी HCl था खत्म हो गया? इसके लिए हम यूज करते हैं इंडिकेटर। लेकिन कुछ देर के लिए छोड़ दो, कुछ देर के लिए तुम मान लो कि कोई हमको बता दिया, कोई भगवान बैठे हुए हैं, वो बता दिया बेटा यहां पे HCl खत्म हो गया, अब तुम स्टॉप कॉक को बंद कर दो, तो हमने बंद कर दिया। और यही भगवान इंडिकेटर है जिसके बारे में हम बताएंगे कुछ देर बाद, बट कुछ देर के लिए समझ लो कि हमको पता चल जाता है कि जितना भी HCl है वो खत्म हो गया है। अब जरा गौर करो, HCl का कितना मोल यूज हुआ होगा? HCl का मोल यूज हुआ होगा 0.1 इंटू 0.1 इंटू we one. ये HCl का मोल नहीं है, अगर ये ml में यूज हुआ है तो ये HCl का मिली मोल है। इस रिएक्शन में NaOH का कितना मिली मोल यूज हुआ होगा? NaOH का मोलरिटी इंटू NaOH का वॉल्यूम, ये भी ml में है बाय the way. तो NaOH का मिली मोल कितना यूज हुआ होगा? M into V two, M into V two, M into V two. ठीक है, जरा गौर करो, बाय the way NaOH का मोलरिटी को हम M2 मान लेते हैं जो हमें नहीं पता है, और यहां जो HCl लिए हैं 0.1 M, ये 0.1 M कुछ भी हो सकता है, हो सकता है ना कुछ भी। अब जरा देखो बाय the way इसको 0.1 M ना लिख के ये था M1, M1 molarity था इसका, और इसका मोलरिटी M2। कौन कौन पता है? V1 पता हो गया है, M1 पता था, M2 पता नहीं था और V2 पता है। मतलब यहां पे क्या कर दें, यहां पे कर देते हैं M1। ठीक है, अब तुम बताओ HCl का इतना मोल यूज हुआ है, NaOH का इतना मोल हुआ है, और MOLE CONCEPT से हम ये तो बोल ही सकते हैं कि इसका एक मोल इसके एक मोल के साथ रिएक्ट करके इसका एक मोल और इसका एक मोल बनाता है। मतलब इसका एक मोल इसके एक मोल के साथ ही रिएक्ट कर रहा है, मतलब इसका जितना मोल रिएक्ट करेगा इसका भी उतना ही मोल रिएक्ट करेगा, मतलब दोनों का मोल इक्वल होगा, मतलब this equal to this.
M one V one equal to M two V two. इसमें ये पता है, ये पता है, ये पता है, केवल ये नहीं पता है। क्या एम टू निकल जाएगा? M two equal to M one V one by V two. इस तरह से लैब में तुम पता कर लोगे इस नॉन स्टैंडर्ड सॉल्यूशन का कंसंट्रेशन। एक और चीज तुमको लग रहा होगा ये ब्यूरेट सर हवा में लटकता रहेगा, ऐसे हवा में नहीं लटक, लटकता रहेगा, इधर एक स्टैंड बना होगा, ये समझो इधर स्टैंड बना होगा, टेबल पे स्टैंड में, स्टैंड में ये लगा होगा। तुमको लग रहा होगा सर पिपेट का कोई यूज नहीं हुआ। पिपेट का यूज क्या कर, क्या, कहा, क्या करने में करते हैं? अब इसमें जब नॉन स्टैंडर्ड सॉल्यूशन को भरना था, या इसी में इस बीकर से, इस बीकर से इस कोनिकल फ्लास्क में हमको डालना है कौन, एच सी एल का सॉल्यूशन डालना है, तो या तो बीकर रहेगा तो, तो बीकर से सिंपली ऐसे करके डाल लेंगे, या अगर ये बॉटल में होता, ये बीकर नहीं होता बॉटल होता, तो बॉटल होता और बॉटल से बीकर में निकालना होता, ठीक है। या फिर ये जो कोनिकल फ्लास्क है, अब इसमें बाय the way 10 एम एल निकालना होता, 10 एम एल, तो बॉटल से जब या बीकर से जब ऐसे गिराएँगे तो ये थोड़ा ऊपर नीचे हो सकता है, या फिर ऐसा हो सकता है कि इसमें कई बार कोनिकल फ्लास्क में ये मार्क नहीं भी होता है, ऐसा कोनिकल फ्लास्क भी होता है, तो उसमें अगर 10 एम एल डालना है तो हम क्या करेंगे, बीकर में बीकर, अ, यूज करेंगे, बी, अ, बीकर से जब सॉल्यूशन निकालेंगे या बॉटल से जब सॉल्यूशन निकालेंगे तो ये जो पिपेट होगा इसको, इसको बॉटल में, ये जैसे बॉटल है, बॉटल में सॉल्यूशन है, तो इस पिपेट, पिपेट को इस बॉटल में डालेंगे ऐसे, और इसके इस, इस इधर, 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 इधर मुँह से खींचेंगे, पंप करेंगे, मुँह से खींचेंगे, तो इससे नीचे, इसे ऊपर चढ़ेगा सॉल्यूशन, सॉल्यूशन थोड़ा ऊपर चढ़ेगा, तो फिर इधर ऊपर मुँह से हटा के इसे बंद कर लेंगे, बंद कर लेंगे और देखेंगे इसमें जो मार्क बना होगा, अगर हमें 10 एम एल चाहिए तो इसमें जहाँ पे भी बाय the way यहाँ पे 10 एम एल का मार्क है और ये चढ़ गया है ऊपर तक, तो इसको उंगली से बंद किए रखेंगे और यहाँ से धीरे धीरे छोड़ेंगे थोड़ा थोड़ा, तो ये नीचे से गिरेगा, जैसे ही 10 एम एल पे आएगा इसको बंद कर लेंगे और बंद करके फिर, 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 फिर कोनिकल फ्लास्क में ले जाके फिर इसको छोड़ेंगे तो इसमें आ जाएगा। तुमको लग रहा होगा कि सर ये समय तो खतरा भी हो सकता है, पिपेट से जब खींचोगे तो हो सकता है मुँह में चला जाए। ऑफ कोर्स ये खतरा हो सकता है, इसलिए जब पॉइजनस कोई री-, कोई रिएजेंट पॉइजनस होता है, कोई, आ, कोई सॉल्यूशन पॉइजनस होता है, तो वहां पे डायरेक्ट ये नहीं किया जाता है। पिपेट से मुँह के थ्रू यूज नहीं किया, मुँह से पिपेट को यूज नहीं करते हैं। आजकल लैब में एक और टेक्नोलॉजी आ गया। टेक्नोलॉजी क्या है, क्या करते हैं लोग, इसके ऊपर एक बल्ब टाइप का, रबर टाइप का लगा दिया जाता है, ड्रॉपर टाइप का, जैसे नहीं मेडिसिन आंख में या फिर कभी देखते होगे ड्रॉपर, ड्रॉपर फाइबर आगे रहता है, पीछे में रबर बना रहता है, रबर को दबाओ फिर पानी में ऐसे ले जाओ, रबर को छोड़ो तो ऊपर आ जाता है पानी। तो उसी तरह से ड्रॉपर टाइप का यहाँ पे एक रबड़ का लगा होता है, उसको दबा दो, दबा के इसको बॉटल में डालो और फिर इसको छोड़ो तो ये ऊपर चढ़ जाता है, ठीक है। तो मुंह नहीं यूज करके डायरेक्ट वो रबड़ वाला, अ, कैप भी यूज किया जाता है, ठीक है। हालांकि लास्ट में जब, अ, खत्म हो जाएगा कोर्स, उसके बाद जब तुम्हारा ट्वेल्थ का बोर्ड होगा, उस समय हमने सोचा है कि उस समय हम एक बार तुम्हारा लैब मैनुअल में जो भी टर्म है, जो भी टेक्निकल टर्म है, वो सब हम एक बार क्लासरूम में एक्सप्लेन करेंगे। अभी हम उतना नहीं कर पाएंगे यहाँ पे क्योंकि फिर बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। तो लैब मैनुअल पे जब वाइवा तुम्हारा चलेगा स्कूल में और प्रैक्टिकल का, उसके पहले हम एक बार डिस्कशन तुम्हारे लैब मैनुअल पे करेंगे, उसमें ये सारा टर्म्स हम समझाएंगे कि कैसे यूज करते हैं, क्या करते हैं। तो फिलहाल तो पिपेट का यूज करते हैं सॉल्यूशन को एक जगह से दूसरे जगह, एक, अ, अ, बॉटल से निकाल के कोनिकल फ्लास्क में डालने के लिए, बॉटल से निकाल के बीकर में डालने के लिए, वगैरह वगैरह में। तो अब जरा गौर करो, यहां से हमें कंसंट्रेशन पता चल गया, नॉन स्टैंडर्ड सॉल्यूशन का कंसंट्रेशन स्टैंडर्ड सॉल्यूशन के हेल्प से पता चल गया। थोड़ा सा और इसमें एग्जाम्पल बदलते हैं, ध्यान देना जरा। यहां जो नॉन स्टैंडर्ड सॉल्यूशन NaOH था और स्टैंडर्ड सॉल्यूशन HCl था, अगर HCl स्टैंडर्ड सॉल्यूशन, अ, नहीं होके H2SO4 स्टैंडर्ड सॉल्यूशन होता तो क्या होता, गौर करना जरा। कोनिकल फ्लास्क में अगर कोनिकल फ्लास्क में कोनिकल फ्लास्क है ये, और यहां पे है ब्यूरेट, यहां पे है ब्यूरेट, ठीक है। कोनिकल फ्लास्क में बाय द वे 0.1, 0.1 M H two S O four है, H two S O four of course standard solution है, ठीक है। या फिर हम एम वन के टर्म में ही लिख देते हैं, इसका एम वन कंसंट्रेशन है M one H two S O four, H two S O four solution, और इसका जो वॉल्यूम इसमें लिए हैं ये वॉल्यूम है by the way V one. Conical flask में ऑफ कोर्स यहां पे जब एसिड लिए हो standard solution as a standard solution, standard solution acid लिए हो तो नॉन स्टैंडर्ड सॉल्यूशन कौन लोगे, बेस लोगे। बाय द वे NaOH लिया जिसका कि कंसंट्रेशन हमें नहीं पता है, M2 हमें पता करना है, और ऑफ कोर्स इस सेम प्रोसेस जो वहां पे किया वहीं यहाँ पे करेंगे। यहाँ से ड्रॉप, यहाँ पे एक नॉब रहेगा, ड्रॉप वाइज NaOH गिराएंगे, गिराएंगे तो एक रिएक्शन होता जाएगा, जो H two S O four है, H two S O four है वो NaOH के साथ रिएक्शन करेगा और NaOH के साथ रिएक्शन करके बनेगा sodium sulphate Na two S O four plus H two O.
ठीक है, इस रिएक्शन को अगर बैलेंस करेंगे तो यहाँ पे टू लिखना पड़ेगा और यहाँ पे टू एच टू ओ होगा। ये रिएक्शन होता जाएगा और जैसे जैसे NaOH गिरता जाएगा गिरता जाएगा, जैसे ही NaOH यहाँ पे पहुंचा, यहाँ पे था, यहाँ पे पहुंचा, पता चला कि इसके अंदर का H2SO4 खत्म हो गया सारा। तो हम इस नॉब को घुमा के रोक देंगे, NaOH के सॉल्यूशन को गिरना बंद करेंगे और इस तरह से यह इस बीच का जो डिफरेंस होगा यही NaOH का वॉल्यूम होगा। वॉल्यूम पता चल गया NaOH solution का, H2SO4 solution का वॉल्यूम पहले से ही पता था क्योंकि कोनिकल फ्लास्क में H2SO4 solution लिए थे और इसमें मार्क बना हुआ था तो उसे मेजर करके हम लिख लिए थे। इसके बाद मोलरिटी भी H2SO4 का पता है चूंकि स्टैंडर्ड सॉल्यूशन है, और ये था non standard solution, non standard, non standard solution जिसका मोलरिटी हमें पता नहीं है। ठीक है, अब जरा गौर करो, अभी तक जब NaOH गिर रहा था, इसमें NaOH इसमें गिर रहा था, यहां तक NaOH गिरा, उसके बाद इसका H2SO4 खत्म हो गया, तो NaOH का कितना मोल गिरा है, NaOH का मोलरिटी को वॉल्यूम से अगर मल्टीप्लाई कर दें, मोलरिटी क्या है M2 और वॉल्यूम क्या है V2। ऑफ कोर्स अगर, अ, वॉल्यूम V, V2 ml में है तो, अ, मोल नहीं होके मिलीमोल होगा, तो ये भी वॉल्यूम रहेगा ml में तो ये भी मिलीमोल होगा, तो इसका मिलीमोल कितना हो जाएगा M1 V1। ठीक है, तो ये H2SO4 का मिलीमोल, NaOH का मिलीमोल। अब क्या हम H2SO4 का मिलीमोल N, अच्छा इसमें पता कौन कौन है, M1 पता है, V1 पता है, M2 पता नहीं है, V2 पता है। <clears throat> अब तुम बताओ क्या हम M1, हम M1 V1 is equal to M two V two कर दें? नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि इसका एक मोल इसके दो मोल के साथ रिएक्ट करता है। इसका M one V one mole react किया है या M one V one millimole react किया है, तो NaOH का इसका डबल, ये NaOH का M two V two millimole use किया, और ये दोनों इक्वल नहीं हो सकता क्योंकि इसका जितना मोल रिएक्ट करता है इसका उसका डबल मोल रिएक्ट करता है, मतलब इसका डबल है ये, मतलब इसको अगर टू से मल्टीप्लाई कर दें तो इसके बराबर हो जाएगा, मतलब इसको टू से मल्टीप्लाई करेंगे तब इसके बराबर होगा। अब यहां से हम <clears throat> निकाल सकते हैं M two, M two equal to क्या आया, M one V one by V two into two. समझ आया यहां पे टू से मल्टीप्लाई क्यों किए? इसका एक मोल के साथ इसका दो मोल रिएक्ट करता है, इसका इतना मोल रिएक्ट किया और इसका इतना मोल रिएक्ट किया है, तो इसका डबल होगा ये। तो ये दोनों बराबर कब होगा? जब जो आधा है उसको टू से मल्टीप्लाई कर दो तो ये इसके बराबर हो जाएगा, और इस तरह से M2 का वैल्यू निकलेगा। ठीक है, बट एक तरीका और है, हमने पहले भी बताया था कि M one V one, M one V one is equal to M two V two हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। कब हो सकता है और कब नहीं हो सकता है? M one V one equal to M two V two तब होता है जब कॉफिशिएंट दोनों का सेम होता है। कॉफिशिएंट दोनों का सेम है तो बराबर हुआ है एम वन वी वन। अगर इस दोनों का कॉफिशिएंट सेम नहीं है तो M one V one equal to M two V two नहीं होगा। फिर तुमको इस तरह से सोचना होगा। बट एक और तरीका है N one V one equal to N two V two का, वो तो हर जगह वैलिड है। तो तुम चाहो तो यहाँ N one V one equal to N two V two भी यूज कर सकते थे। जैसे अगर यहाँ पे तुम यूज करते, यहाँ पे यूज करते पहले वाला केस में, एच सी एल वाले केस में, तो बताओ, और उसमें रिएक्शन बैलेंस करने का जरूरत भी नहीं था। हालाँकि एसिड बेस रिएक्शन में बैलेंस करने में बाहर कहां कुछ पड़ता है। हालाँकि देखो जब इसका मोलरिटी पता था, वॉल्यूम पता था, तो एम, हम इसके लिए क्या लिख सकते हैं, N one V one equal to N two V two, ये तो हम सबके लिए लिख सकते हैं ना। एन वन क्या होगा, मोलरिटी इंटू एन फैक्टर, यानी एम वन, एम वन ये, अ, इंटू एन फैक्टर, एच सी एल का एन फैक्टर एसिड की तरह बिहेव करे तो one into one into V one equal to N two, इसका मोलरिटी है, सॉरी, अ, एन टू इसका नॉर्मलिटी है, तो नॉर्मलिटी कैसे निकलेगा, इसका मोलरिटी इंटू इसका एन फैक्टर, बेस की तरह बिहेव किया है तो मोनो एसिडिक बेस है, इसका एन फैक्टर क्या होगा, वन होगा। इसका मतलब one into M two into V two, यहां से निकाल लो, क्या निकालना है, एम टू निकालना है ना, ये यही यही एम टू निकालना है ना, तो एम टू क्या आ जाएगा, M two equal to M one V one by V two, निकल गया। N one V one equal to N two V two use किया था। तुमको लगा क्या सर यही तो ठीक तो था, बट जरा गौर करो एक बार इसमें, इसमें अगर हम यूज करें N one V one equal to N two V two, N one V one equal to N two V two, और इसको यूज करने के लिए N F one V one, sorry normality क्या होता है, मोलरिटी इंटू एन फैक्टर, तो N F one M one V one equal to N F two N two V two, ठीक है। N F one, N one V one, M one V one किसका यूज किया था, इसका यूज किया था ना, तो इसका एन फैक्टर कितना है इस रिएक्शन के लिए, दो है, दोनों एच प्लस रिप्लेस हुआ है, तो इसका एन फैक्टर टू है, क्या लिखेंगे, two into M one M one V one is equal to, इसका एन फैक्टर क्या है, वन है, एन फैक्टर बेस की तरह बिहेव किया और एक ही ओ एच माइनस इसे निकलेगा, तो ये हो गया one into N two V two.
Sorry N F into M M two ने यहाँ पे एम टू मोलरिटी को एन फैक्टर से मल्टीप्लाई करेंगे तब नॉर्मलिटी बनेगा। तो ये यहाँ पे यहाँ पे M two into V two और यहाँ से निकल गया, कौन निकालना था? निकालना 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 एम टू था तो एम टू निकल गया। Two into M one V one by V two देखो वही एम टू निकला जो मोलरिटी से हमने निकाला था, ठीक है? मतलब वही एम टू निकला जो हम बैलेंस करके निकाले थे, मोल रिलेट किए थे और यहाँ इक्विवेलेंट रिलेट किए हैं। एक चीज ध्यान देना, N one V one equal to N two V two यहां भी हमने यूज किया है। N one V one equal to N two V two यहां भी हमने यूज किया, कहीं कोई गलती नहीं आया हुआ, सही ही आया, सेम चीज आया आंसर में। लेकिन यहां पे M one V one equal to M two V two हमने यूज किया, बट यहां पे M one V one equal to M two V two use नहीं किया, two into M one V one equal to M two V two use किया, ठीक है। तो मोल्स हमेशा दोनों का इक्वल हो जरूरी नहीं है, बट इक्विवेलेंट दोनों का इक्वल होगा, ठीक है। तो N one V one equal to N two V two हमेशा सही होगा, M one V one equal to M two V two पे थोड़ा प्रिकॉशन लेना पड़ेगा। लेकिन एसिड बेस रिएक्शन में चूंकि रिएक्शन बैलेंस करना आसान होता है तो तुम MOLE CONCEPT ही यूज करो, मतलब एम वन वी वन और एम टू वी टू में ही रिलेशन लिखो, इक्वल होगा तो इक्वल कर देना, कोफिशिएंट सेम रहे तो इक्वल नहीं रहेगा तो कोफिशिएंट यूज करके कर लेना, और क्या। लेकिन अगर रेडॉक्स रिएक्शन है तो उसमें रिएक्शन को बैलेंस करना टफ होता है थोड़ा, तो वहां पे इक्विवेलेंट कॉन्सेप्ट ही यूज करना, वहां पे N one V one equal to N two V two use करना, काफी आसानी से आसानी से क्वेश्चंस बन जाएगा, ठीक है। तो ये था ओवरऑल सिंपल TITRATION। इस पे एक दो क्वेश्चंस करेंगे, बट क्वेश्चंस करने के पहले थोड़ा सा हम बात करते हैं इंडिकेटर्स पे, उस गॉड पे जो हमें बता रहे थे कि ये यहां पे HCl खत्म हो चुका है, हमें कैसे पता चलेगा? गॉड बता रहा था, ये गॉड का ही रोल प्ले कौन कर रहा है? इंडिकेटर। ये इंडिकेटर क्या है समझते हैं जरा, हटाते हैं इसको। देखो पहले तुम्हें यह समझना होगा, हालांकि एक चीज हम बता दें इंडिकेटर के बारे में डिटेल हम आयनिक इक्विलिब्रियम में पढ़ेंगे, अभी बस जितना से काम चल जाए और जितना तुम समझ सको उतना ही हम बात करेंगे। इंडिकेटर क्या है एक्चुअली एक चीज बताओ, जब HCl खत्म हो जाए, अभी अभी इस बीकर में, एक मिनट, अभी इसमें NaOH गिरना स्टार्ट नहीं हुआ है, तो इसमें HCl है, HCl acid है, एसिड का pH, pH less than seven होगा। धीरे धीरे जब इसमें NaOH गिरता जाएगा तो एक टाइम आएगा कि जब सारा HCl खत्म हो जाएगा, जितना भी इसके अंदर HCl है NaOH के गिरने से खत्म हो जाएगा। उस समय इसमें न HCl रहेगा न NaOH रहेगा। क्या रहेगा? जो भी HCl रहेगा NaOH के साथ रिएक्शन करेगा और क्या बना रहेगा? NaCl plus H2O। तो ये नमक पानी ही इसमें रहेगा केवल। और अभी NaOH तो ड्रॉप वाइज गिर रहा है ना, अभी अभी जस्ट HCl खत्म हुआ है, तो उस समय इस बीकर में नमक पानी होगा और इस सॉल्यूशन का पीएच होता है सेवन। न्यूट्रल वाटर का जो पीएच होता है वही होता है नमक पानी का पीएच। इसके बाद अगला ही ड्रॉप गिरेगा NaOH का तो सॉल्यूशन बेसिक हो जाएगा, क्योंकि अब जो NaOH गिरेगा उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए कोई नहीं है इस, इस सॉल्यूशन में कोई एसिड नहीं है। मतलब अगर कोई मेरे को बता दे यहां पे कुछ कुछ ऐसा पीएच मेजर करने वाला कुछ डिवाइस लगा दे जो जैसे ही पीएच सेवन होए हमको बता दे भाई पीएच सेवन हो गया। पीएच सेवन होने का मतलब सारा का सारा HCl NaOH के साथ रिएक्ट कर गया, मतलब अब इसको बंद करो, ठीक है। तो अभी के टाइम में तो पीएच मेजर करने वाला डिवाइस भी होता है, तो उसको इसमें लगा दो, इसमें डाल दो थर्मामीटर की तरह, तो वो जैसे ही पीएच सेवन होगा बता देगा पीएच सेवन उसमें रीडिंग रहता है, तो पीएच सेवन पता चल गया जैसे ही उसी वैसे ही तुम अपना TITRATION रोक दो। बट लैब में तुमको वो नहीं यूज करना होगा जनरली, हायर हायर CHEMISTRY में, कॉलेज वॉलेज में, कॉलेज वगैरह में वो मिलेगा, बट लैब में क्या करना पड़ता है जरा सोचो। एक इंडिकेटर जो बचपन से तुम जानते हो, litmus paper, red to blue, basic solution में ब्लू होता है, रेड लिटमस पेपर है, अगर उसमें बेस मिला दो तो कैसा हो जाता है, ब्लू हो जाता है। हम लोग याद रखते थे आरबी बेस, ठीक है। तो शुरू में चूंकि ये एसिडिक था, इसमें एक लिटमस पेपर का टुकड़ा डाल दो। लिटमस पेपर का होता क्या है पहले ये समझते हैं। एक पेपर होता है जिसमें एक पार्टिकुलर कंपाउंड लगाया हुआ रहता है, ठीक है। तो वो पेपर रेड है, अगर उसको एसिडिक सॉल्यूशन में रखोगे तो रेड होगा। चूंकि शुरू में HCl था तो इसमें डाल दो लिटमस पेपर का छोटा सा टुकड़ा, पेपर कागज इसमें डाल दो। चूंकि सॉल्यूशन एसिडिक है तो रेड रहेगा, लेकिन जैसे जैसे NaOH गिरेगा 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 गिरेगा, जैसे ही न्यूट्रल हुआ, जैसे ही सारा HCl खत्म हुआ और उसका उसके बाद अगला ड्रॉप NaOH का गिरा, सॉल्यूशन बेसिक हुआ, तुरंत से इंडिकेटर जो लिटमस पेपर था वो अपना कलर बदल देगा। कैसा? रेड से ब्लू हो जाएगा। जैसा ही लिटमस पेपर का कलर ब्लू होना शुरू हुआ या ब्लू हुआ, हम तुरंत इसको बंद कर देंगे। हम समझ लेंगे कि इसके अंदर का सारा एसिड खत्म हो गया, अब सॉल्यूशन बेसिक रेंज में जा रहा है, मतलब NaOH extra गिर रहा है। थोड़ा बहुत एरर होगा, उतना एरर होता है एक्सपेरिमेंट में, उसके बाद नॉब बंद कर देंगे। ठीक है, मतलब लिटमस पेपर एक तरह से यहाँ पे क्या चीज का, क्या चीज की तरह बिहेव किया, इंडिकेटर की तरह। वो ये बताया है हमें कि इसका सारा HCl खत्म हो चुका है। तो एक्चुअली लिटमस पेपर में, पेपर में कोई बात नहीं होता, उसके ऊपर पेपर के ऊपर एक कंपाउंड लगाया होता है, वो होता है पीएच सेंसिटिव। तो वो कंपाउंड या तो लिटमस पेपर के ऊपर लगा के इसमें डालो, या उस कंपाउंड को ही थोड़ा सा इसमें डाल दो, पेपर पे नहीं, वो कंपाउंड जैसे नमक होता है, एच टू एस ओ फोर होता है, जैसे को, कोई कंपाउंड होता है, वैसे ही लिटमस पेपर के ऊपर भी एक कंपाउंड होता है, पार्टिकुलर कंपाउंड, उस कंपाउंड का थोड़ा सा अमाउंट इसमें डाल दो, चूँकि शुरू में एसिड था, एसिड था तो वो रेड सॉल्यूशन दिखेगा, और जैसे ही सारा एसिड इसका खत्म होगा सॉल्यूशन कैसा हो जाएगा, ब्लू हो जाएगा। ठीक है, तो वो लिटमस पेपर यहाँ पे इंडिकेटर की तरह बिहेव करेगा। ठीक है, तो अब जरा मेरे को बताओ, यहाँ तो जब पूरा, जब NaOH खत्म होता था उस समय सॉल्यूशन का पीएच सेवन हो जाता था, इसलिए हम एक ऐसा इंडिकेटर ढूंढे जो अपना कलर सेवन के आसपास बदले, मतलब सेवन, पीएच सेवन से नीचे उसका कलर कुछ और, पीएच सेवन से ऊपर उसका कलर कुछ और। बट जरा गौर करो, अगर इस कोनिकल फ्लास्क में HCl नहीं होता, एसिटिक एसिड होता, एसिटिक एसिड होता और ब्यूरेट में NaOH होता, ब्यूरेट में NaOH होता, और जब TITRATION करते जब एसिटिक एसिड खत्म हो जाता तो क्या बनता, जरा देखो, Na plus C H three C O O minus plus H two O. हाँ, एक और चीज हम बता दें, जब कोनिकल फ्लास्क में जो एसिड है वो खत्म हो जाएगा उस समय हम बोलते हैं कि इक्विवेलेंस पॉइंट आ गया। इक्विवेलेंस पॉइंट मतलब जब HCl का इक्विवेलेंट NaOH के इक्विवेलेंट के बराबर हो जाए, HCl का इक्विवेलेंट NaOH के इक्विवेलेंट के बराबर हो गया। रिएक्शन कंप्लीट कब हुआ? जब इस दोनों का इक्विवेलेंट आपस में बराबर हो, क्योंकि रिएक्शन में तो होता ही है number of equivalent of this equal to number of equivalent of this. मतलब जैसे ही HCl खत्म हुआ उस समय HCl का जितना भी इक्विवेलेंट था उस समय तक जो कंज्यूम हुआ, वो NaOH का जितना भी इक्विवेलेंट गिरा है वो दोनों आपस में बराबर होगा। तो जिस समय ये पूरा रिएक्शन कंप्लीट हुआ हम बोलेंगे कि इक्विवेलेंस पॉइंट आ गया।
ठीक है। और जिस समय HCl का जितना भी इक्विवेलेंट था, जितना भी मोल था, उसका आधा कंज्यूम हुआ था, उस समय बोलेंगे कि HCl का one by two equivalent point आया, मतलब आधा इक्विवेलेंट पॉइंट्स आया। हालाँकि छोड़ दो, हाफ इक्विवेलेंट पॉइंट्स की बात करेंगे हम आगे जब TITRATION पढ़ेंगे, तो अभी तुम समझो बस कि जिस समय ये पूरा कंज्यूम हो गया हम बोलेंगे इक्विवेलेंस पॉइंट आ गया। मतलब इक्विवेलेंस पॉइंट क्या हुआ कि जब कोनिकल फ्लास्क का कंटेंट कंप्लीटली कंज्यूम हो जाए उस टाइम को हम बोलेंगे कि इक्विवेलेंस पॉइंट है। एक और टर्म होता है end point. End point actually तब बोलते हैं जब हमें पता चल जाता है कि रिएक्शन कंप्लीट हो गया है, तुमको लगेगा जा तो सर इसी को तो आप इक्विवेलेंस पॉइंट बोले। इक्विवेलेंस पॉइंट थ्योरेटिकल टर्म है, एंड पॉइंट प्रैक्टिकल टर्म है। इक्विवेलेंस पॉइंट जब NaOH, जब इसका HCl खत्म हुआ है, जब इसका HCl खत्म हुआ है, जस्ट उसी समय इक्विवेलेंस पॉइंट आ गया, हम बोलेंगे इक्विवेलेंस पॉइंट आ गया। लेकिन जब हमें पता चला कि इक्विवेलेंस पॉइंट आ गया है तो उसको बोलेंगे हम एंड पॉइंट। पता कई बार इक्विवेलेंस पॉइंट आने के बाद चलता है, क्योंकि इक्विवेलेंस पॉइंट आने के बाद NaOH गिरा, सॉल्यूशन बेसिक हुआ, तब लिटमस पेपर कलर बदला। तो पहले इक्विवेलेंस पॉइंट आ गया था, उसके कुछ देर बाद एंड पॉइंट आया, कुछ देर मतलब इंस्टेंट, अगला ड्रॉप में ही एंड पॉइंट आ गया। आइडियली इक्विवेलेंस पॉइंट और एंड पॉइंट जब साथ साथ आए तो एरर नहीं होगा TITRATION में, अदरवाइज थोड़ा एरर होगा और उतना एरर होगा ही होगा। अब एंड पॉइंट पहले आता है कि इक्विवेलेंस पॉइंट पहले आता है? ऐसे तो लगता है कि पहले इक्विवेलेंस पॉइंट आया उसके बाद एंड पॉइंट आया, क्योंकि जैसे ही इक्विवेलेंस पॉइंट आया NaOH HCl के इक्विवेलेंट के बराबर हुआ, उसके बाद जब NaOH गिरा तब सॉल्यूशन बेसिक हुआ, लिटमस पेपर का कलर रेड टू ब्लू हुआ। मतलब पहले इक्विवेलेंस पॉइंट आया देन एंड पॉइंट आया, ऐसा लगता है। लेकिन हम तुमको बताएँगे chemical ionic sorry ionic equilibrium में कि इक्विवेलेंस पॉइंट एंड पॉइंट के पहले भी आ सकता है, sorry sorry end point equivalence point के पहले भी आ सकता है, एंड पॉइंट इक्विवेलेंस पॉइंट के।